नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टॉक बिजनेस एप्लीकेशन में। आज हम बात करेंगे सितंबर में आ रहे हैं पांच धमाकेदार आईपीओ, जिनके लिए आपको पैसा बचा कर रखना चाहिए। इन आईपीओ में आपकी हो सकती है छप्पर फाड़ के कमाई। तो वो कौन कौन से आईपीओ हैं जो सितंबर में आने वाले हैं और आपको तगड़ी कमाई करके देने की संभावना रखते हैं, मतलब कि आपको इसके अंदर अच्छी कमाई होने की संभावना बनती है। इन आईपीओ में आपको एक लॉट के लिए मिनिमम पंद्रह हज़ार रुपये की आवश्यकता होती है। तो आइए हम आपको बताते हैं कि कौन कौन से वो आईपीओ हैं जो आपको छप्पर फाड़ के कमाई देने की ताकत रखते हैं। वीडियो को आगे बढ़े इससे पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक के हमारे YouTube channel stock business application को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले YouTube channel stock business application को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि आपको Stock Market से संबंधित लेटेस्ट अपडेट समय से पहले मिल सके और जो भी आईपीओ आए उनके करंट ग्रे मार्केट प्राइस, उनका लिस्टिंग गेन आपको कितना मिल सकता है, उनसे संबंधित जानकारी आपको समय से पहले। तो आइए हम वीडियो के आगे बढ़ते हैं और पूरी जानकारी आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हैप्पीएस्ट माइंड्स आईपीओ की, जो कि एक आईटी सेक्टर की कंपनी है। इसका आईपीओ आ चुका है और इसकी लिस्टिंग जो है सत्रह सितंबर दो हज़ार बीस को होने जा रही है। ये आईपीओ में आपको तगड़ा गेन देखने को मिल सकता है, जैसे कि इसका करंट ग्रे मार्केट प्राइस चल रहा है। तो इस ग्रे मार्केट के प्राइस के आधार पर हम इसमें देख सकते हैं, जैसा कि अभी मार्केट की सिचुएशन चल रही है, मार्केट पॉजिटिव ट्रेंड में है, तो हैप्पीएस्ट माइंड्स आईपीओ का करंट ग्रे मार्केट प्राइस के आधार पर इसमें छब्बीस हज़ार एक सौ नब्बे से छब्बीस हज़ार छः सौ चालीस रुपये बनने की संभावनाएं हैं और इस आईपीओ में हमारा कैपिटल डबल भी हो सकता है। अगले आईपीओ की हम बात करते हैं तो अगला आईपीओ जो है यह रूट मोबाइल का आईपीओ है, जो कि एक कम्युनिकेशन स्पेसिफाइड कंपनी से बिलोंग करता है। इस आईपीओ के माध्यम से कंपनी ने 600 करोड़ रुपए जुटाए हैं। इस आईपीओ की जो लिस्टिंग है 21 सितंबर 2020 को होने जा रही है और यह आईपीओ भी हमको तगड़ा रिस्पांस देने की ताकत रखता है। जैसा कि इसका जो करंट GMP चल रहा है उसके आधार पर इस आईपीओ में हमको पाँच हज़ार रुपये से लेकर सात हज़ार रुपये तक के बनने की संभावना हमको दिखाई देती है। अगले आईपीओ की हम बात करते हैं तो अगला आईपीओ जो है ये सीएएमएस कंपनी का आईपीओ है। इस आईपीओ के माध्यम से कंपनी एक हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए जुटाना चाहती है। इस आईपीओ का जो इशू है ये 21 सितंबर से 23 सितंबर के बीच ओपन होगा और आप इसमें 21 सितंबर से लेकर 23 सितंबर तक के आप इसमें बिडें लगा सकते हो। इस कंपनी की संपूर्ण जानकारी के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहिए, इसकी अपडेट आपको जल्दी ही मिलने वाली है। अगले आईपीओ की बात करते हैं तो अगला आईपीओ है एंजल ब्रोकिंग का आईपीओ है, जिसको आप अच्छे से जानते पहचानते हो। यह कंपनी ब्रोकिंग फर्म कंपनी है। यह कंपनी टिप्स भी प्रोवाइड करती है और एंजल ब्रोकिंग आईपीओ जो है 600 करोड़ रुपए का इसके आसपास का साइज होगा। यह आईपीओ सितंबर में आने की इसकी संभावना है।
अब बात करते हैं एक ऐसे आईपीओ की जिसने अब तक के सबसे ज़्यादा सुर्खियां बटोरी है। यह आईपीओ फाइनेंशियल ईयर 2019-20 से ही काफ़ी हलचल में रहा है, काफ़ी चर्चा में रहा है। इस आईपीओ का जो इशू साइज़ हो सकता है ये 3800 करोड़ का इसका इशू साइज़ हो सकता है। यह आईपीओ भी सितंबर में आने की इसकी संभावनाएं हैं। यह आईपीओ अच्छा रिस्पांस देने की क्षमता रखता है, जैसे कि यह यूटीआई एएमसी एक म्यूचुअल फंड कंपनी है। इससे पहले जो आईपीओ आया था एचडीएफसी एएमसी का आईपीओ आया था, उसने भी काफ़ी सुर्खियां बटोरी और वह आईपीओ भी अच्छी प्रीमियम पे लिस्ट हुआ। तो जब भी इस आईपीओ की खबरें आती हैं तो आपको सबसे पहले इसकी जानकारी हमारे YouTube channel Stock Biz application पे अवेलेबल होंगी। तो आप बने रहिए स्टॉक बिजनेस एप्लीकेशन के साथ। अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि Stock Market से संबंधित आपको जानकारी समय से पहले मिल सके। Thanks thanks for watching. बने रहिए स्टॉक बिजनेस एप्लीकेशन के साथ।